बताता है कि ये मीठा है, ये लड्डू है, ये रसगुल्ला है। आएंगे तो ये डेंटाइन को धीरे धीरे खाना चालू करेंगे। दांत में खोड़र जो होता है काला काला कलर का, वही होता है खोड़ीला। हेलो दोस्तों, दुआ सलाम, सत श्री अकाल। आप आप लोग कैसे हो? मैं मैं आशा करता हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आपका अपनी यूट्यूब चैनल AJ22 में बहुत बहुत स्वागत है। आज का जो टॉपिक है वो है मुख गुहा, यानी कि हमारे मुख के बारे में आज के बारे में पढ़ते हैं, यानी कि हमारे मुख के बारे में, हमारे मुंह में क्या क्या चीज़ें पाई जाती हैं उसके बारे में पढ़ते हैं। देखिए हमारे मुख में जो पाया जाता है वो होता है लार ग्रंथियाँ, उसके बाद में आता है जीभ, उसके बाद में आता है दांत। यानी कि हमारे मुख में पहले जो होती हैं लार ग्रंथियाँ, उसके बाद में आता है जीभ, जीभ के बाद में आता है ये दांत। अब देखिए ये दांत और जीभ और ये लार ग्रंथियाँ, इसको पढ़ने के लिए देखिए ये जो जीभ होती है, यानी कि जीभ जो है इसको यहाँ यहाँ पर नहीं पढ़ना है मुख में, क्योंकि ये जीभ का कार्य पाचन में कोई नहीं होता। जीभ का कार्य होता है भोजन को हल्का सा यानी कि अंदर की तरफ ढकेलने का कार्य होता है, और ज़्यादातर बात करने का कार्य होता है, यानी कि बोलने का कार्य क्या करता है, ये जीभ करता है। और जो जीभ का कार्य होता है वो सेंस ऑर्गन होता है। सेंस ऑर्गन समझ रहे हैं? जैसे कि आप मिर्ची खाएंगे तो आपको तीखा लगेगा, तीखा किस कारण लगता है, वो कौन बताता है कि तीखा है, वो जीभ है। अगर अगर आप मीठा खाएंगे, मीठा कि, किस कारण से लगता है, किस कारण लगता है, और उसको आप उसको आपको कौन बताता है कि ये मीठा है, ये लड्डू है, ये रसगुल्ला है, कौन बताता है ये मीठा है, ये बताता है जीभ। अगर आप नमक खाएंगे तो आपको नमकीन तरह का अजीब सा लगेगा, वो कौन बताता है, वो जीभ बताता है। यानी कि इसको हम पढ़ेंगे सेंस ऑर्गन में। ओके, अभी तो यहाँ पे जो है ये जीभ का कार्य खत्म हो गया, यानी कि जीभ का कार्य जो है पढ़ेंगे सेंस ऑर्गन में। अब पढ़ते हैं ये लार ग्रंथियाँ जो हमारे शरीर में देखिए पढ़ते हैं पढ़ते हैं लार ग्रंथियाँ या पढ़ते हैं दांत। अब पहले दांत ही पढ़ लेते हैं, लार लार ग्रंथियाँ बाद में पढ़ेंगे। पढ़ते हैं अब ये दांत, यानी कि दांत। देखिए ये दांत क्या होता है, दांत को बायोलॉजी में क्या बोलते हैं, ओडोलॉजी, यानी कि ओडोलॉजी। इस दांत को बायोलॉजी भाषा में बोलते हैं ओडोलॉजी। दांत को बायोलॉजी भाषा में बोलते हैं ओडोलॉजी। अगर दांत के बारे में जो सो, जो सब रिसर्च होगा वो ओडोलॉजी के तहत होगा। ओके, अब देखिए दांत जो होता है ये हमारे शरीर में, मतलब हमारे मुख में कितने होते हैं, बत्तीस होते हैं, यानी कि थर्टी टू। अब ये थर्टी टू में होते हैं कई भाग, कुछ होते हैं चाणक, कुछ हो, तो होते हैं रदनक, कुछ होते हैं जो है फाड़ने का काम करते हैं, जो नकीला होता है इसका भी अलग काम करता है, फाड़ने का काम करता है, इस इसके बारे में समझते हैं। अब देखिए ये होता है बत्तीस दांत होता है। अब इसमें जो है ये बत्तीस ये दांत जो होते हैं, यानी कि हमारा दांत किस चीज़ से बना होता है, वो बना होता है कैल्शियम फास्फेट।
फास्फेट को फास्फोरस भी कहते हैं ना सर?
ओके, कैल्शियम फास्फेट बना रहता है, से बना रहता है। और इसमें क्या चीज़ ऐड की जाती है? यह हो जाती है calcium carbonate, C A C O three, इसमें ऐड होता है सी ए सी ओ थ्री। इसलिए दांत बहुत मजबूत होता है। अब दांत का जो मजबूत होता है उसका एक सिर्फ एक परत मजबूत होता है। ओके, जैसे मान लीजिए ये दांत हो गया, मान लीजिए ये दांत हो गया। अब जो ये परत होती है एनामिल, इसको बोलते हैं एनामिल। इसके बाद में जो अंदर वाला भाग होता है उसको बोलते हैं डेंटाइन,
क्या बोलते
डेंटाइन।
अच्छा डेंटाइन।
अब देखिए जो सबसे कठोर होता है यही होता है एनामिल। एनामिल जो होता है ये सबसे कठोर होता है। इसके बाद में होता है डेंटाइन। डेंटाइन जो होता है ये कमज़ोर होता है। ओके, अब जी इसमें दो परत पाई जाती हैं, जिसको एक को बोलते हैं डेंटाइन, एक को बोलते हैं एनामिल। अभी इसमें जो सबसे ज़्यादा मजबूत होता है ये एनामिल होता है। अगर यहाँ पे एनामिल मान लीजिए यहाँ से क्षरण हो गया, क्षरण मतलब यहाँ से ख़त्म हो गया एनामिल, तब आएगा डेंटाइन। डेंटाइन होता है सबसे कमज़ोर। देखिए अगर अगर आपको ऐसे नहीं समझ में आ रहा है तो इससे समझ लीजिए, जो दांत का सबसे कठोर भाग कौन होता है? एनामिल। इसीलिए डॉक्टर कहते हैं ब्रश को ज़्यादा रगड़ के नहीं करना चाहिए, यानी कि रगड़ के ज़्यादा नहीं करना चाहिए। अगर रगड़ के करेंगे तो एनामिल जो आपके दांत के ऊपर है वो हट जाएगा। अगर ब्रश करते हैं, दातून करते हैं, रगड़ के नहीं करना चाहिए। उसके बाद आपको वो डॉक्टर के पास जाते हैं दांत को दिखाने के लिए, आपको बोलता है खाने के बाद में ब्रश कर लेना चाहिए, यानी कि अपने दांतों की सफाई कर लेना चाहिए। दांतों को सफाई किस लिए करना चाहिए? जैसे कि हम कोई चीज़ खाते हैं तो ये दांत के अंदर जो सांस रहता है, यानी कि दो थोड़ा थोड़ा जगह रहता है, उस उस जगह में वो भोजन घुस जाता है। आप कितना भी साफ़ करेंगे नहीं निकले जब तक ले आप ब्रश नहीं करेंगे, तो उस जगह उस जगह में जो है वो खाना घुस जाता है। अब वो पड़े पड़े अगर आप कोई चीज़ को कहीं भी छोड़ देंगे, अगर उसकी आप साफ़ सफाई नहीं करेंगे तो वो सड़ने लगेगा। तो सड़ने लगेगा तो उससे निकलता है कौन सी गैस? Fluorine gas.
करने वाली
दांत में सबसे ज़्यादा, दांत को सबसे ज़्यादा नुकसान करने के लिए कौन सी गैस होती है? वो फ्लोरीन गैस।
फ्लोरीन।
ये गैस फ्लोरीन होती है, या आप हाँ, जब सड़ेगा तो फ्लोरीन गैस उत्पन्न होगा। तो ये फ्लोरीन गैस इस एनामिल को धीरे धीरे क्षरण कर देती है। मान लीजिए यहाँ से जो है एनामिल धीरे धीरे क्षरण हो गया। अब जब ये क्षरण हो गया, अब ये देखिए भोजन सड़ता किसके कारण है? वो जीवाणु के कारण है।
जीवाणु समझते हैं? उस जीवा जैसे जीवाणु होता है उसके कारण होता है। अगर आप दिन भर खूब खाते रहते हैं, कचर पचर के, कचर पचर इधर उधर की, कभी इस माए वहाँ पे गए, यहाँ पे गए, वहाँ पे गए, आप उसको खाते रहते हैं, तो खाते खाते रहते हैं दिन में आपकी सफाई कौन करता है? जो आपके अंदर से लार निकलती है, यानी कि मुंह से जो लार निकलती है वो आपके दांतों की सफाई करती रहती है। ओके, तो लार में ऐसा एंजाइम पाया जाता है कि जो जीवाणुओं को मारता रहता है, आपके दांतों पे बैठने नहीं देता। जब आप जब आप शाम को या रात का डिनर करके आप सो जाते हैं तो आपके जो जीभ से लार करना या मुंह से लार बनना बंद लार बनना बंद हो जाता है और आपके जीवाणु की जो है एक परत होती है वो इस दांत के ऊपर टहलने लगते हैं। जब टहलने लगते हैं वो, वो वही जीवाणु जो है आपके खाने को खा के सड़ाने लगते हैं। जब खाने को खा के सड़ाएंगे तो उससे निकलेगी ये फ्लोरीन गैस। जब फ्लोरीन गैस इस चीज़ से लगेगी, एनामिल से, एनामिल से लगेगी तो एनामिल का धीरे धीरे होगा क्षरण। जब एनामिल का धीरे धीरे क्षरण होगा तो आ जाएगा किसमें? डेंटाइन में। डेंटाइन में जब आएगा तो यानी कि आपकी यह जो है सुरक्षा कवच हट गया, यानी कि जो है एनामिल सुरक्षा कवच हट गया आपके दांत के ऊपर से। अब आ गया आपके पास कमज़ोर वाला भाग। अगर आपके पास कमज़ोर वाला भाग आ गया तो अब कीड़े क्या करेंगे? कीड़े यहाँ से एनामिल से घुसेंगे, घुसेंगे और आएंगे यहाँ पे डेंटाइन के पास। डेंटाइन के पास कहेंगे, अब देखिए कीड़े जो है एनामिल को पार नहीं कर पाते हैं और डेंटाइन के पास आते हैं। अब जैसे कि ये एनामिल ख़त्म हो जाएगा और डेंटाइन के पास आएंगे तो ये डेंटाइन को धीरे धीरे खाना चालू करेंगे। जब खाना चालू करेंगे तो यहाँ पे बनेगा खोड़ीला। खोड़ीला समझ रहे हैं? दांत में खोड़र जो होता है काला काला कलर का, वही होता है खोड़ीला। यानी कि जब एनामिल ख़त्म होगा और दांत में खोड़ीला बनना चालू स्टार्ट, तब देहात में बोलते हैं खोड़ीला हो गया, खोड़र हो गया, सड़ गया। तो ये इसके लिए आपको दर्द किस कारण होता है? जब यहाँ पे जो एक कीड़े होते हैं, जीवाणु होते हैं, वो हमारे दांत के अंदर में घुस जाते हैं और उसको धीरे धीरे खाने लगते हैं। जब ये डेंटाइन को खाते हैं तो हमारे दांत बहुत तगड़ा सा दुखता है, यानी कि हमारे दांत में दर्द होता है। तो ये इसके लिए आता है लौंग का तेल। लौंग का तेल जो है ये पंसारी की दुकान पे मिलता है। आप इसको लेके और इसमें जो है रुई डुबा के उस खोड़ीला में भर लेंगे तो वहाँ पे जब जो कीड़े होते हैं उनकी आँख में जब वो लगेगा तो वो शांत से बैठ जाएंगे, शांत से बैठ जाएंगे तो आपका दर्द कम हो जाएगा। ओके, तो ये अगर इसका पर, परमानेंट इलाज करवाना है तो आप डॉक्टर के पास जाइए, उसको वहाँ से वो का, को पूरा खुरच खुरच के, मतलब मशीन लेके या चिमटी लेके उसको आप खुरच खुरच के जो काला भाग होता है पूरे कीड़े का निकाल देते हैं और उसके बाद में उसमें भर देते हैं, मसाला फिल कर देते हैं। जब मसाला फिल फिल कर देते हैं तो उसके अंदर फिर से ये बैक्टीरिया जीवाणु जाने नहीं पाते हैं। जब जाने नहीं पाते हैं तो यहाँ पे डेंटाइन को काटते नहीं, डेंटाइन काटते नहीं तो हमारे दांत में दर्द नहीं होता है। ओके, अब इसके बाद में पढ़ते हैं दांत के टाइप कहाँ कहाँ होते हैं। ओके दोस्तों, इस, इसके बाद आगे की वीडियो में पढ़ते हैं दांत के टाइप कौन से होते हैं, रदनक कौन से होते हैं, चाणक कौन से होते हैं, और जो है अकल दांत किससे कहते हैं इसके बारे में समझते हैं, और बच्चे का दांत कहाँ पे होता है इसके बारे में समझते हैं। मिल ये इसके बारे में समझते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। अगर अगर आप नए व्यूअर हैं तो यहाँ पे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको क्लिक करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे सेट कर लेना, ताकि जब मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँचे। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।